हाई अव्रिवान वेलकम टो अभी मन्यों आईएस माइनेम इस रोहित गर्चा एंड इस सीरीज इस कॉल्ड तू दपॉइंट एक ऐसी सीरीज जहां पे हम लोग करेंट अफेट्स को डिसकस करते हैं बहुत ही तू दपॉइंट तरीके से फॉर प्रिलिम्स एग्जामिनेशन कि ऐसे कौन-कौन से सवाल है जो आपके प्रिलिम्स के अंदर जो है वो पूछे जा सकते हैं इस साल का प्रिलिम्स तो देखिए अभी कुछी दिनों में हो जाएगा और उसके बाद में इस साल प्रिलिम्स में कैसे कॉशन आया वो भी आपके सामने आ जाएंगे लेकिन जि विवन्यू आईए इसको बेल आइकन दबाके रखिए और खासका to the point की जो videos हैं उसे miss मत कीजिए why it is because कि इसके अंदर आपको हफते के अंदर तीन videos मिलती हैं तीन videos के थुरू आपके तीन topics completely cover हो जाते हैं यानि की आप महीने के अंदर आपके 4, 3, 12, 12 topics है ना और साल के अंदर आपके कितने होगे लगभग लगभग 144 topics आपके cover होंगे जो की बहुत जादा concise form में बहुत जादा filter out हो के आप तक पहुंचते हैं what I mean is कि UPSC के अंदर इतना important है कि जितना important है कि हमें newspaper पढ़ना है और exactly newspaper में क्या पढ़ना है उससे कहीं जादा important है कि हमने क्या नहीं पढ़ना right because newspaper एक ऐसी चीज है जिसमें आपको इतना content आता है रोज का कि अगर आप उसको करने बैठे और revise करने बैठे तो आपका बहुत जादा time इसी में लग जाएगा पर असल जो selection criteria है वो आपका GS की तरफ से होता है राइट तो यह series उस particular चीज में आपको help करते हैं जो कि बिल्कुल free of cost है आपके लिए राइट तो to the point में जो आगे चलते हैं जो हमारा आज का topic है यह एक environment का topic है context इसका यह है कि अभी LCMA लेक conservation and management authority कहां की जम्मू औं कश्मीर की राइट और ने discover करी है rare type of fish known as alligator gar for the first time during the ongoing cleaning of the famous dull lake in Shrinagar तो Shrinagar में dull lake की सफाई चल रही है उसके अंदर LCMA लेक conservation and management authority ने discover करी है एक rare type of fish इसको बोलते है alligator gar क्यों यह topic important है is because कि यह एक non native fish है यह यहाँ पर naturally नहीं पाई जाती है आपके dull lake के अंदर और तो और यह जो fish है वो है carnivores तो आपके जो local आपका जो fauna है उसको यह खाएगी और आपकी जितनी ecology उसको खराब करेगी आपकी local economy को खराब करेगी the people who they the people who rely on the water and the fishes of the dull lake ना उनके लिए यह एक अच्छी news नहीं है और क्योंकि invasive species है तो हमें यह भी देखना है कि यह invasive species आई कहां से है क्योंकि यह जो है this is native of Central and North America तो वहां की fish यहाँ पर कैसे आई है UPSC point of view से हमने यह भी देखना है कि यह alligator fish यह है क्या इसकी क्या features है इसे और क्या कहा जाता है तो चलिए शुरू करते हैं इसमें आगे तो context इसका यह है कि उनको alligator गार जो है first time मिली है ongoing cleaning of the famous dull lake श्रीदगर के अंदर चलिए आगे चलते है यह statement है आपके LCMA की किसी official के पर यह आपको बहुत अच्छे तरीक है समझाता है एक particular statement की यह problem क्यों है right this fish species is not native पहली तो यही पर बात शुरू हो जाती है कि native नहीं है it grows rapidly and has a long life ठीक है जी its presence can be very harmful for the ecology of the dull lake and the people around it जिनकी economy इसके ओपर जिनकी livelihood इसके ओपर dependent है उनके लिए भी यह अच्छी news नहीं है चलिए alligator gar इसके बारे में देखते हैं कि यह है क्या है अगर जिसे UPSC का 2017 से पहले एक trend था कि वह scientific name exactly पूछ लेता था अभी पिछले कुछ सालों से सवाल नहीं आया कि किसी species का scientific name पूछा होता है right but हम कुछ क्या है नहीं सकते हैं और क्यूंकि यह invasive species है और यह news में चल रहा ह है काफी ज़दा चल रहा है तो हो सकता है कि यह आपको पूछा जाए कहीं पर and in case अगर आप और कोई exam देते हैं for example Himachal Pradesh administrative services उसके forms निकले भी होए है right अगर उनका exam दे रहे हैं तो उनके अंदर भी chances बनते हैं कि वह पूछ लेते हैं और इसके अंदर और भी information है जब वह श organisms जो की आपके spectrum of salinity के अंदर survive कर सकते हैं they can survive in fresh water and salt water और in between जो brackish water आता है उसके अंदर भी survive कर सकते हैं तो that is urehyaline ray fin it is related to कि उनके जो fin होती है उसके उपर में they have a ray of spine यह ना बोन की एक रे होती है इसलिए उसको ray fin कहा जाते है यह इतना इंपॉर्टन ही यह फिश यूरी ह होता है वो important है आगे जाके भी देखेंगे एक सवाल इसके अंदर ऐसे बन सकता है कि urehyaline which of the following is not a urehyaline fish है ना तो वहाँ पर चार example आपको चार option देदेगा इसमें 3 urehyaline होगे including alligator gar जैसे एक दो examples और है हमार पास की जैसे salmon fish है ना आप लोगों ने discovery कार पर देखा होगा they they go up streams to lay eggs and then they die there only तो वो समंदर से ocean से and seas से they travel through the streams up streams है ना and mountains तक पहुंचके they lay eggs वहाँ पर तो they tackle all kind of water in between salts शुरू करते हैं and then they go to the freshest water that is available तो urehyaline का मतलब वो है eels is another example वो भी आपकी urehyaline होती है तो आप देख लेना एक बरी कौन-कौन से examples है तो आपका यह सवाल बन सकता है आ सकता है यह it is the largest species of the gar family अब देखो यह भी एक सवाल बन सकता है अगर मानलो alligator gar को पर सवाल आ गया तो यह statement आपको मापस रूर दिखेगी it is the largest species in the gar family तो आप इसका देर्फोर gar are often referred to as primitive fishes और living fossils जिनको कहा जाता है because they have retained some morphological characters of early ancestors अब यह भी आपका सवाल बन सकता है कि alligator gar are called living fossils यह फिर are called primitive fishes है तो हमें पता है कि primitive fishes other type की fishes भी है जिनको primitive fishes कहा जाता है alligator gar भी एक primitive fish है क्यों क्योंकि उन्होंने कुछ morphological characters अपने early ancestors से जो की early cretaceous से हैं उनसे as it is retain कर रखे है main distribution कहा है इसकी Central and North America यह इंडिया में dull lake में कैसे आई है इसके अभी investigation हो रही है हमने एक red-eared turtle के बारे में एक video करी थी I think around six months back जो की एक invasive species है इंडिया के अंदर तो उसको ornamental ornamental pet की तरह है ना एक pet की तरह उसको ले आते हैं लोग घर पे लेकिन क्योंकि पाले नहीं जाते हैं तो लोग क्या करते हैं आसपास किसी भी जाके किसी जोड में किसी चपड में किसी टोबे में किसी टोए में किसी local छोटी सी लेक में पॉंड में जाके छोड़ देते हैं है we don't know about the causes लेकिन इनके ओपर सवाल जरूर बन सकता है कि यूरी हलाइन क्या होता है प्रिमिटिव फिशी है यह नहीं लार्जेस्ट है यह नहीं प्लस इसका सेंटिफिक नेम है ना तो अगर आप नोट बना रहे हैं भी इसको देखके तो आप इसको पॉस किजी और सेंटिफि यह नहीं पर राइट बाकी और कुछ नहीं इसमें बाकी इंपोर्टेंट नहीं है यह ने लीफ इन इसको अन। इसको दिया जा सकता है मतलब अगर अगर गार क्यों पर सवाल आएगा तो वह ऐसे आएगा कि विच वन फी फॉलेविं इस ट्रू इन रिगार्ट इस फाल्स विद् रिगार्ट यह निच मों तेंच्या स्टे मैंक्या अध्य वनक्या नवी तटी इन त्यू अटू, अवननन्ट अवननने वीद्टी मैं पर आएगे तो आपके आएंगे तो अलिगेटर गार का आएए cn status is that is least concerned ठीक है जी अपको बता रहा था they are mostly marine with the ability to adapt to a wide range of water salinity जो बता रहा था कि पूरी spectrum के थूँ कि आपका fresh और saline और in between ये आपके हर जगा कहीं पे भी सर्वाइब कर सकते हैं they have the ability to adapt anywhere they can survive either in fresh water salt water और brackish water some urine organisms migrate between fresh water and salt water habitats during their life cycle जैसे for example salmon की बात कर रहा था यह आपके दिया भी है some examples salmon eels तो आप दो चरह और examples देखना इसके try to identify those examples जो आपको लग रहा था कि ये urea line नहीं है यह तो यह तो marine fish यह यह तो fresh water fish तो आपको इस टाइप के organism में confusion होगी यह यह urea line है तो वह खासकर note कर लेना बाकी तो आपको पता ही होगा अगर आपका option जो है सही जा रहा है तो आपको सब कुछ note करने की जुरूरत नहीं है at least जहां आपका mind आपको एकदम से गरत की तरफ लेके जा रहा था वो ज़रूर आप note करके रहना उसको जुरूर रिवाइस करना आप right that is all in today's video thank you so much for watching and अगर आप अभी 28 को attempt दे रहे हैं so I wish you all the very best calm हो के cool हो के अपने exam देना है and अगर आपका attempt 2024 का है तो यह एक साल आप जरूर हमारे साथ यहां पर जुड़े रहिए also we have current affairs class actually जो main class है हमारी right यह आपका calm 24 का पूरी तरह done कर देगी इसके बाहर आपका कोई current affair कुछ आता नहीं है pre and mains दोनों इसमें cover होते है offline online format दोनों में available है आपको साथ देन का free trial मिलेगा इसके लिए तो in case अगर आपको ऐसा है कि यार भी नही current affair तो मैं खुदी cover करूँगा या फिर अगर आपको धक्के खाने है तो वह सब करने के से पहले आप यह free trial लेके देखिए एक at least आपको यह पता लगेगा कि current affair cover किये कैसे जाते है राइट कि क्या पकड़ना होता है क्या छोड़ना होता है किस current affair को किस तरीके से cover किया जाता है तो आप classes लगाईए आपको समझ में आएगा बहुत अगर अच्छा लगे तो class में मिलते है thank you so much my name is Rohit Garcha this is Abhimanyu IAS